मैं कर ही क्या सकता हूँ? विद्यापति, श्रद्धा की ज्वाला जो ये मेरे अंदर प्रस्फुटित हुई है, मुझे आभास है कि ये ये सामान्य ज्वाला नहीं है। इसने मेरे भीतर एक अद्भुत जिज्ञासा को जन्म दिया है। मुझे मुझे अब पृथ्वी का कोई ऐश्वर्य नहीं चाहिए विद्यापति, मुझे कोई ऐश्वर्य नहीं चाहिए। मुझे स्वर्ग के सुख की भी कोई अभिलाषा नहीं है। मैं सिर्फ, मैं सिर्फ उस भगवान के साक्षात दर्शन करना चाहता हूं। मैं उस सर्वशक्तिमान परम पुरुष पुरुषोत्तम भगवान के साक्षात दर्शन अपने इन नेत्रों, नेत्रों से करना चाहता हूं। विद्यापति, अगर मेरे नैनों में कोई प्यास रह गई है तो सिर्फ उनके साक्षात दर्शन की। जगदीशो महद ब्रह्मा जगन्नाथाय ते नमः। ब्रह्म दारुण स्मराणि।
କୁହାଯାଏ ବିଶ୍ୱାସ ହିଁ ଈଶ୍ୱର। ଭଗବାନଙ୍କ ଉପରେ ଯଦି ଆପଣଙ୍କର ଦୃଢ଼ ବିଶ୍ୱାସ ଅଛି ତେବେ ଆପେ ଆପେ ସବୁ କାମ ସମ୍ଭବ ହୋଇଯାଏ। ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥ କେତେବେଳେ ଲୀଳାମୟ ତ କେତେବେଳେ ରହସ୍ୟମୟ। ଯଦି ପ୍ରଭୁ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଉପରେ ଆମର ଭରସା, ବିଶ୍ୱାସ ଏବଂ ଶ୍ରଦ୍ଧା ରହିଛି ତେବେ କୌଣସି ବି କାମ ଆମ ପାଇଁ ଅସମ୍ଭବ ନୁହେଁ। ଏଭଳି କିଛି ଘଟଣା ଘଟିଛି ଆନ୍ତର୍ଜାତୀୟ ସ୍ତରର ଜଣେ ଲେଖକ ତଥା ଫିଲ୍ମ ମେକର ଧନଞ୍ଜୟ କପୁରଙ୍କ ସହିତ, ଯେଉଁଥିପାଇଁ ସେ ପ୍ରୟାସୀ ହୋଇଛନ୍ତି ସମଗ୍ର ବିଶ୍ୱରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ଉପରେ ଆଧାରିତ ଗୋଟିଏ ମଞ୍ଚ ନାଟକ ପ୍ରସ୍ତୁତ କରିବା ପାଇଁ। ଆଜିର ଆଲୋଚନା ତାଙ୍କ ସହ। ପ୍ରଥମେ ଆଲୋଚନା କରିବା ପୂର୍ବରୁ ତାଙ୍କୁ ସ୍ୱାଗତ କରିବାକୁ ଚାହିଁବି Argus Newsକୁ। सर, आपको Argus News के स्वागत है।
जय जगन्नाथ।
आ, सर, जानना चाहूँगी जगन्नाथ की महिमा बारे में आपको कैसा पता चला और आ, प्रभु जगन्नाथ को रहस्यमय लीला के बारे में आप महसूस किया है?
देखिए, मैं आज से सात साल पहले मैं बहुत ही तामसिक, अ, व्यक्ति था। मैं नॉनवेज खाता था और तीन टाइम नॉनवेज खाता था, शराब भी पीता था, उतना नहीं मगर जैसे लोग पीते हैं। मगर 6 दिसंबर 2014 को मैंने ये सब छोड़ दिया। मैं कृष्ण भक्त बन गया और फरवरी 2014 से मैंने भगवत गीता पढ़ना शुरू किया था और दिसंबर आते आते मेरे, मेरा ऐसा, मेरे अंदर ऐसी भक्ति जागी कि मैंने 6 दिसंबर 2014 को नॉनवेज, अल्कोहल, सिगरेट सारी चीज़ें छोड़ दी। उसके बाद जो मैं भक्ति में डूबने लगा धीरे धीरे, तो मुझे 2015 में मैं लड्डू गोपाल अपने घर में मथुरा से लेके आया और उनकी सेवा शुरू कर दी। उसके बाद 2018 में एक दिन मैं भगवान के उसमें ध्यान में लीन था, अपने कुर्सी पे बैठे हुए मैं भगवान के ध्यान में लीन था। उनकी कुछ कथाएं थी जो भगवत गीता में मैंने पढ़ी, श्रीमद् भागवतम में मैंने पढ़ी, वो मैं याद कर रहा था। तब मेरे हृदय में एक बात आई, भगव-, ऐसा लगा जिससे भगवान ने मुझे कहा, देखो मैं तुम्हारे घर में जगन्नाथ रूप में आया हूं। तो मैंने कैसे? बोले जाके अपने मंदिर में देखो। ऐसा लगा जैसे वो मुझे कह रहे हैं। मैं आंख बंद करके बैठा हुआ था और ऐसा लगा जैसे भगवान सामने हैं और मुझसे बोल रहे हैं, देखो मैं तुम्हारे घर में जगन्नाथ रूप में आया हूँ। और मैं उस समय तक जगन्नाथपुरी नहीं गया था और मैं जगन्नाथ जी के बारे में जानता था, मगर उतनी विस्तार से मैं नहीं जानता था। तो मैंने बोला कैसे, जाकर के मैंने देखा तो मेरे घर में दो लड्डू गोपाल हैं और बीच में माँ दुर्गा की प्रतिमा है। तो आप जगन्नाथ जी का देखें तो एक तरफ कृष्ण जगन्नाथ जी, बीच में सुभद्रा और उसके उनके दाएं तरफ बलदेव। और मैंने उस अपने मंदिर में पहली बार ऐसा देखा, क्योंकि दुर्गा जो है वो सुभद्रा का रूप है, सुभद्रा दुर्गा का रूप है या दुर्गा सुभद्रा। तो वो मैंने देखा, मैंने पहली बार देखा कि ये तो बिल्कुल वास्तविक में ये सत्य है कि वो मेरे घर में दुर-, जगन्नाथ जी के रूप में आए हैं। और उसके बाद से मेरे अंदर जगन्नाथ जी के प्रति ये श्रद्धा जागृत हुई। मैंने भग-, जगन्नाथ जी का अष्टकम गाना शुरू किया और धीरे-धीरे श्रद्धा ऐसी जड़ बढ़ती चली गई कि मैंने जनवरी 2021 में ये सोचा कि अब मैं ये नाटक भगवान के ऊपर करूँगा। ये मैं हमेशा देखता रहता था, ये किताब जो, अ, पुस्तक भंडार में पड़ी रहती थी कि ये भगवान के ऊपर नाटक क्यों नहीं हो रहा है। भग-, जगन्नाथ जी की इतनी अच्छी कहानी है, कैसे वो अवतरित हुए इस पृथ्वी पर, ये कहानी मुझे कहनी है। और मैंने ये इस, इस तरीके से मेरी श्रद्धा जागी और फिर मैंने सोचा कि ये नाटक मैं करूं।
सर, आपका जो नाटक है, नाटक का टाइटल क्या है और इसे कहानी क्या है और इसमें आपका कैरेक्टर क्या है सर?
ओके, आ, मेरे नाटक का नाम है बड़ा स-, जो भगवान का है, भगवान जगन्नाथ नाटक। और, आ, इसकी कहानी वही है जो हम हमेशा से भगवान जगन्नाथ के बारे में सुनते आए हैं। भगवान जगन्नाथ कैसे इस पृथ्वी पर आए, कैसे इस पृथ्वी पर अवतरित हुए, ये उसी की कहानी है। और उससे उस इस कहानी में एक राजा है, महाराज इंद्रद्युम्न है और महारानी गुंडीचा है, और ये दो भक्त हैं और साथ में एक भक्त विश्वासु है, विश्ववासु। तो ये इन दो भक्त की महारानी की कहानी और किस ये जो किस तरीके से ये दो भक्त जो हैं वो आपस में एक तरीके से पहले प्रतिद्वंदिता में उलझ जाते हैं, क्योंकि भक्त विश्वासु जो है वो हमेशा से भगवान जगन्नाथ का जो प्रारूप है, पहले का जो रूप है वो है, अ, नील माधव का, भगवान नील माधव का। तो वो नील माधव की पूजा उपासना करता है, मगर एक गुप्त जगह पे करता है, वो किसी को नहीं बताता। और राज महाराज इंद्रद्युम्न को वो भी बहुत भगवान के, अ, भक्त हैं और बहुत ही महान भक्त हैं, तो उनकी भी इच्छा होती है कि मुझे भगवान का साक्षात रूप का दर्शन करना है। तो उन्हें एक महान संत आकर के बताते हैं, जिनको हमने अपने नाटक में एक तीर्थयात्री का कैरेक्टर बताया है। तो वो आकर के बताते हैं कि आपको नीलाचल, नीलांचल पर्वत पर, नीलाद्री पर्वत पर आपको भगवान का, ये भगवान नील माधव के रूप में आपका दर्शन होगा। मगर राजा इंद्रद्युम्न जब वहां पहुंचते हैं तो देखते हैं कि भगवान का जो, की जो, अ, प्रतिमा है, जो उनका, अ, उनकी मूर्ति है, वो वहां पर मंदिर में नहीं है। अब उनको शक हो जाता है कि ये ज़रूर विश्वासु ने वहां से हटा दी है। तो ये कहानी है, बहुत ही ड्रामेटिक कहानी है, बहुत ही अच्छी कहानी है। इसको देखने में लोगों को बहुत आनंद आएगा, बहुत मज़ा आएगा। और साथ में इसमें हमारे जो, हमारा जो आध्यात्मिक जो कल्चर है, हमारी जो आध्यात्मिक संस्कृति है कि हम भगवान की के मूर्त का मूर्ति पूजन क्यों करते हैं, उनका जो अर्चा विग्रह जिसको हम कहते हैं, मूर्ति को अर्चा विग्रह कहते हैं शुद्ध हिंदी में, तो वो उस अर्चा विग्रह की पूजा हम लोग क्यों करते हैं सनातन धर्म में, उसकी भी philosophy है, उसका भी दर्शन ज्ञान है। तो ये बहुत ही अच्छी कहानी है और मैं समझता हूँ कि ये कहानी, ये नाटक अब मैं जन-जन तक ले जाऊंगा तो लोग भगवान जगन्नाथ के बारे में तो जानेंगे ही, कैसे वो पृथ्वी पे आविर्भूत हुए, कैसे वो पृ-, पृथ्वी पर अवतरित हुए, साथ में उनके सारे, अ, उनके जो, उनका जो ये रूप है जिसमें वो आत्म, हाथ और पैर से रहित हैं, उसके पीछे क्या ज्ञान है, उसके पीछे रहस्य क्यों, क्या है कि भगवान के हाथ और पैर हम नहीं देखते हैं, वो क्यों और ऐसा क्यों है? और ऐ, ऐ, तो भगवान का जो ये रूप है ये बिना हाथ और पैर के क्यों है? भगवान की आंखें इतनी क्यों बड़ी हैं? भगवान के होंठ जो हैं वो इतने फूल की तरह कैसे बाहर हैं, फूलों की पंखुड़ियों की तरह? तो इसके पीछे रहस्य क्या है? ये नाटक देखने से, इसकी कहानी जानने से आपको इन सब चीज़ों का ज्ञान होगा। और ये हमारे नवयुवकों के लिए, ये हमारे आज के बच्चों के लिए, नौजवानों के लिए ये बहुत अच्छा ज़रूरी है जानना, क्योंकि भगवान जगन्नाथ जो हैं वो कलयुग के कृष्ण के अवतार हैं। और आज भी आप देखते हैं नासा से और हर दुनिया के हर कोने से साइंटिस्ट आए हैं और आज तक वो नहीं पता कर पाए हैं कि भगवान के मंदिर पर जो ध्वज है वो हवा के ऑपोजिट डायरेक्शन में, विपरीत दिशा में कैसे लहराता है। भगवान का मंदिर जो है वो एकदम समुद्र के किनारे है और मगर भगवान के मंदिर के अंदर आपको समुद्र की लहर की थोड़ी सी भी आवाज नहीं सुनाई देती है। ये क्यों है? ऐसे कम से कम दस अचंभित करने वाले रहस्य हैं जो ये बताते हैं कि भगवान वहां पर साक्षात विराजमान है। भगवान के मंदिर के ऊपर से एक भी पक्षी क्यों नहीं गुजर पाता है? हजारों वर्ष हो गए, करोड़ों वर्ष हो गए जब से राजा इंद्रद्युम्न ने भगवान का का ये मंदिर बनाया और 11-12 सेंचुरी में गजापति महाराज के पूर्वजों ने फिर इस मंदिर को वापस खड़ा किया। तो ये क्यों, कैसे, ये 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 ऐसा किसी और मंदिर में नहीं होता। किसी और मंदिर के ध्वज पे, ध्वज जो है, उन जो पताका है, जिसको झंडा भी कहते हैं हम सामान्य लैंग्वेज में, भाषा में, वो हवा के विपरीत दिशा में क्यों नहीं लहराता? ये आज तक एक साइंटिस्ट नहीं कर, कर। तो ये भगवान वहां पे विराजमान है और वो सभी को ये बता रहे हैं कि देखो मैं यहां विराजमान हूं, आओ मेरे शरण में आओ, मेरी मेरी भक्ति करो, मेरी उपासना करो और मैं तुम सभी को अपनी कृपा प्रदान करूंगा। और उन्होंने सत्य में मुझे ये मेरे अंदर इतनी बड़ी शक्ति नहीं है कि मैं भगवान का, का इतना बड़ा नाटक, ये चार घंटे का नाटक है। लोग कहते हैं डेढ़ दो घंटे में आप आ, बोर हो जाते हैं लोग। मैंने बोला कि अगर मैं आपको चार घंटे क्या, मैं आपको सवा चार, साढ़े चार घंटे भी ये नाटक दिखाऊंगा, आप बोर नहीं होंगे, आप बिल्कुल भी बोर नहीं होंगे क्योंकि ये इतनी अच्छी कथा है और मेरे जितने भी एक्टर्स हैं ये सारे बॉलीवुड फिल्म इंडस्ट्री में प्रोफेशनल एक्टर्स हैं और हम आपको बिल्कुल रोमांचक कथा के साथ आपको एक भक्ति भाव में आपको आनंद से हम भर देंगे उस चैनल।
आ, सर, कोविड नाइन्टीन का सिचुएशन है, आ, आप कहाँ और कितना दिन लगा रिहर्सल में, कितना दिन?
देखिए, हमने 21 जनवरी से ये रिहर्सल शुरू किया था और उस समय कोविड थोड़ा कम हो गया था 21 जनवरी 2021 को। तो दो महीने हमने इसको वहाँ ऑडिटोरियम में रिहर्सल किया 21 मार्च तक। उसके बाद हमने, तब तक हमारा तीन दो घंटे का नाटक प्रिपेयर हो गया था। मैडम पकड़ लेता हूँ। मेरा दो, हमारा दो घंटे का नाटक प्रिपेयर हो गया था। उसके बाद फिर से नाटक फिर लॉकडाउन लग गया बॉम्बे में। तो हमने नाटक अब हम सोचे कि कैसे करें, तैयारी आगे दो घंटे की और करनी क्योंकि चार घंटे का नाटक है। तब हमने एक आइडिया निकाला कि लोग जूम पे मीटिंग कर रहे हैं तो क्यों ना हम जूम पे रिहर्सल करते हैं। और हमने इसको जूम पे रिहर्सल करना चाहा। फिर कभी-कभी जब वाईफाई नहीं रहता था तो हमने फिर क्या किया कि हमने टेलीफोन पे रिहर्सल करना शुरू कर दिया। अब वहाँ अप्रैल में और जून में हमने बाकी दो घंटे के पूरे डायलॉग्स भी याद कर लिए। उसके बाद बचा था कि अब हमें स्टेज पे इसको कैसे करना है और इसकी ब्लॉकिंग करनी है और इसके मूवमेंट्स जो हैं वो करना है। तब जुलाई में जब थोड़ी सी आ, हमें कोविड कम हुआ और गवर्नमेंट ने मिलने जुलने का मौका दिया, तो अब मैंने अपने घर में अपने एक्टर्स को बुलाया और हमने बाकी जो ब्लॉकिंग के मूवमेंट्स हैं वो ब्लॉक कर लिए। तो ये आप सोचिए कि ये करीब छः महीने के रिहर्सल के बाद ये छः महीने के रिहर्सल के बाद ये नाटक तैयार हुआ है और हर दिन हमने कम से कम पाँच से छः घंटे रिहर्सल की है। तो लगभग एक सौ अस्सी दिन, एक सौ अस्सी दिन को आप अगर पाँच घंटे से मल्टीप्लाई करें तो मेरे ख्याल से कुछ नौ सौ घंटे की रिहर्सल, हज़ार घंटे की रिहर्सल हुई है। डायलॉग, मैं इसमें महाराज इंद्रद्युम्न की भूमिका निभा रहा हूँ और उनका डायलॉग है, क्या वो वो ब्राह्मण शिल्पी विश्वकर्मा थे और मैंने ऐसे ब्राह्मण शिल्पी की अवहेलना की है। क्या मैंने उनको दिया हुआ अपना क्षत्रिय वचन तोड़ दिया? नहीं, मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है। ऐसे ऐसे घोर पाप के उपरांत मुझे जीने का कोई अधिकार नहीं है। मुझे मुझे अपना जीवन समाप्त कर लेना चाहिए। हाँ, जयशील, मुझे अपनी तलवार दो, मुझे अपनी तलवार दो जयशील।
Thank you sir. इस जो नाटक है, नाटक के आ, पूरा करने के समय आ, कुछ आर्थिक समस्या है क्या?
हाँ, देखिए, <clears throat> ये समस्या भी है और मेरी ये परीक्षा भी है, आप ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि कोविड के कारण हमें कोई कॉरपोरेट स्पॉन्सर नहीं मिल पाया है। और तो अभी तक हमने अब एक काम किया कि हमने क्राउडसोर्सिंग लिंक शुरू किया है। मैं अपने सारे दर्शकों को जो ये देख रहे हैं उनसे एक निवेदन करूंगा कि आप अपने फेसबुक पे जाकर भगवान जगन्नाथ नाटक पेज को लॉगिन करें और हमारे फेसबुक पेज से जुड़ें, और वहाँ एक मिलाप डॉट ओ आर जी का एक लिंक है, उस लिंक पे जाकर के आप अपने इच्छा अनुसार, अपनी, अपनी भक्ति अनुसार आप जो भी दान देना चाहें, क्योंकि हमें कॉस्ट्यूम बनाना है, हमें सेट बनाना है, और मैं सिर्फ इसलिए नहीं चाह रहा हूं, मैं ये चाह रहा हूं कि आप लोग सब इस नाटक से जुड़ें। आप 10 रुपए दें, आप 11 रुपए दें, कोई किस, कोई 100 रुपए दे, कोई जितनी आपकी इच्छा है, जितनी आपकी भक्ति है, उतना आप उस लिंक पे जाकर के आप पेटीएम से, आप किसी भी चीज़ से, अ, अ, फ़ोन पे से जाकर के या अपने इंटरनेट बैंक ट्रांसफ़र से आप अपना योगदान दे सकते हैं। तो मेरा ये एक निवेदन है, और इससे आप हमसे जुड़ेंगे, आप भगवान जगन्नाथ से जुड़ेंगे, इस नाटक से जुड़ेंगे, भगवान जगन्नाथ की इस कहानी से जुड़ेंगे। तो ये मेरा आप सबसे ये विनम्र निवेदन है कि हमारे फेसबुक पेज पे जाएं और हमें फॉलो करें और वहाँ पे दिए हुए लिंक पर अपना योगदान दें।
और इससे हमें सहायता भी मिलेगी और आप सब हमारे परिवार से जुड़ जाएंगे, भगवान जगन्नाथ के परिवार से जुड़ जाएंगे।
Thank you so much sir. ଯଦି କହିବା ଦୃଢ଼ ସଂକଳ୍ପ ଏବଂ ଭଗବାନଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ, ବାସ୍ ଆଉ କ'ଣ ଦରକାର ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ପାଇଁ। ଧନଞ୍ଜୟ କପୁରଙ୍କର ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ରଶଂସନୀୟ ଉଦ୍ୟମ, ଉଚ୍ଚ ଉଚ୍ଚ ଆଉ ନେଇଯିବା। ଦୃଢ଼ ସଂକଳ୍ପ ଏବଂ ଈଶ୍ୱରଙ୍କ ଆଶୀର୍ବାଦ, ବାସ୍ ଆଉ କ'ଣ ଦରକାର। କରୋନା କାଳରେ ଜଗନ୍ନାଥଙ୍କ ପ୍ରଚାର ପ୍ରସାର ପାଇଁ ଧନଞ୍ଜୟଙ୍କର ଏଭଳି ଉଦ୍ୟମ ପ୍ରଶଂସନୀୟ ନୁହେଁ କି? ଭୁବନେଶ୍ୱରରୁ କ୍ୟାମେରା ପର୍ସନ ଟୁନା ମଣ୍ଡଳଙ୍କ ସହ କବିତା ସ୍ୱାଇଁ, Argus news।